अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज छु अस पढ़ुन Tanha Ansari। Tanha Ansari कम ٲسۍ तो यम कति ٲسۍ ज़ामٕتۍ, यिहُंद नाव क्या ओस, यम कतिक् ٲسۍ असली तो पतہٕ कोत आयि तो पतہٕ क्या कोरुख पन्नि ज़िंदगी मंज। यह छो तۄہہِ तुहंदिस किताबि हंदिस पेज नंबर अख हत्थ تہٕ زٕتووُہس पेठ। ठीक छा? आज हमें Tanha Ansari के बारे में पढ़ना है जो आपकी बुक के पेज नंबर 122 पर है। ठीक है बच्चों, आज हमें Tanha Ansari पढ़ना है जो 1914 ईस्वी में पैदा हुए और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इंतकाल कर गए। Tanha Ansari का असल नाम हुसैन अली अंसारी है। क्या है बच्चों उसका नाम? हुसैन अली अंसारी। उनके वालिद का नाम हसन अली अंसारी था, जो एक मशहूर मुदर्रिस होने के अलावा अरबी, फ़ारसी और उर्दू के जेद आलिम थे। Tanha Ansari के दादा अवध, उत्तर प्रदेश, भारत से हिजरत करके कश्मीर में सुकूनत पजीर हो गए। ठीक है बच्चों, कहते हैं कि जो ये Tanha Ansari है उनका असल नाम हुसैन अली अंसारी है और उनके वालिद साहब का नाम हसन अली अंसारी था। ये उन Tanha Ansari के दादा दादा अवध, उत्तर प्रदेश, भारत से हिजरत करके कश्मीर में सुकूनत पजीर हो गए थे। वो एक बहुत ही बड़े आलिम ताजिर थे। और Tanha Ansari चार चार फरवरी 1914 ईस्वी को दलना बारामूला में पैदा हुए। फिर जब ये उत्तर प्रदेश से इनके दादा आए थे, कश्मीर में इन्होंने सुकूनत की थी, फिर Tanha Ansari चार फरवरी को 1914 को <clears throat> दलना बारामूला में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम दलना में हासिल की। घर में सख्त दुश्वारियों के पेश नज़र इन्हें मिडिल स्कूल पास करने के बाद ही मुलाजमत करना पड़ी। पहले महकमा इमदाद बाहमी में एक मुहर्रिर की हैसियत से काम किया। इसके छः माह बाद अपने वालिद की तकलीद में महकमे तालीम में चले गए और ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक अड़तालीस साल मुदर्रिस की हैसियत से अपनी खिदमात अंजाम देते रहे। मुलाजमत के दौरान ही उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से मैट्रिक, एफ ए, मुंशी फ़ाजिल और अदीब फ़ाजिल की इम्तिहानात पास किए और उन्नीस सौ तिरपन चौपन में जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से बी ए और बी एड की डिग्रियाँ हासिल की। इनकी काबिलियत और आला कारकर्दगी के पेश नज़र।
उन्नीस सौ बतालीस ईस्वी में इनका तकर्रुर श्रीनगर के टीचर ट्रेनिंग स्कूल में उर्दू ज़ुबान के उस्ताद की हैसियत से हुआ। इसके बाद नाज़िम तालीमात के लिटरेरी असिस्टेंट मुकर्रर हुए और खलीफा अब्दुल हलीम के साथ मुंसलिक रहे। इसके बाद कुछ और स्कूलों के सरबराह की हैसियत से तालीमी खदमात अंजाम देते रहे। उन्नीस सौ साठ में हुकूमत हिंद ने इन्हें साल के बेहतरीन उस्ताद होने की बिना में कौमी अवार्ड से नवाजा। Tanha Ansari अपनी रिटायरमेंट से 19 दिन कबल तेईस फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को इस जहाँ फ़ानी से कूच कर गए। कहते हैं कि जो ये Tanha Ansari थे वो, वो पहले उनके दादा उत्तर प्रदेश भारत से यहाँ कश्मीर में सुकूनत पजीर हो गए। फिर तन Tanha Ansari की पैदाइश चार फरवरी उन्नीस सौ चौदह को दिलना बारामूला में हुई। इब्तदाई तालीम वहीं पे हासिल की। घर की दुश्वारियों के पेश नज़र उन्हें मिडिल स्कूल में पास करने के बाद ही नौकरी करनी पड़ी। फिर इसके बाद वालिद की तकलीद पर महकमे तालीम में चले गई और ज़िंदगी के आखिरी अयाम तक अड़तालीस साल तक बहैसियत मुदर्रिस उन्होंने खिदमात अंजाम दी। मुलाज़मत के दौरान ही उन्होंने अपनी पढ़ाई जारी रखी, मैट्रिक किया, एफ़ ए किया, मुंशी अदीब फ़ाजिल किए और कश्मीर यूनिवर्सिटी से बी एड एम ए की डिग्री हासिल की। उनकी कारकर्दगी की बिना पे उन उनको टीचर्स ट्रेनिंग श्रीनगर में बतौर उर्दू ज़बान के उस्ताद की हैसियत से नौकरी मिल गई। उन्होंने बहुत सारे इन, इन अहदों पे बहुत सारी अहदों पे वो तैनात हुए महकमे स्कूल में और उन्नीस सौ साठ ईस्वी में हुकूमत हिंद ने साल के बेहतरीन उस्ताद का अवार्ड उनकी नज़र किया। Tanha Ansari अपनी रिटायरमेंट से 19 दिन पहले ही इस दुनिया फ़ानी को कूच कर गए। Tanha Ansari का शुमार कश्मीर के सफ़ अव्वल के शायरों में होता है। उर्दू के अलावा उन्होंने कश्मीरी में भी शेर कहे हैं। वो एक अच्छे नसर निगार की हैसियत से भी जाने जाते हैं। उनके खुतूत का मजमुआ खातिर अहबाब के नाम से शाया हुआ, जो उनकी रंगारंग शख्सियत के साथ साथ उर्दू नसर पर इनकी गैर मामूली कुदरत का आईनादार है। तालीमी ज़बान और सही उर्दू बोलिए इनकी दो उर्दू किताबें हैं जो उर्दू के दर्स तदरीस से मुतल्लिक है। इसके अलावा उन्होंने तहकीकी, तनकीदी, इल्मी और फ़िकाही मज़ामीन भी लिखे हैं, लेकिन इनका ख़ास मैदान शायरी है। इनके शायरी मजमूए उर्दू में शबनिस्तान और कश्मीरी में फ़रात के नाम से इनके इंतकाल के बाद शाया हुए। ये जो Tanha Ansari थे, इनका शुमार कश्मीर के सफ़ अव्वल के शायरों में होता था। उन्होंने उर्दू और कश्मीरी दोनों में ही शेर कहे। वो एक अच्छे नसर निगार थे और उनके मजमूई अशार बहुत ही अच्छे माने जाते थे। दो मजमूई अशार उनके मरने के बाद, इंतकाल के बाद शाया हो चुके थे। Tanha Ansari की इब्तिदाई शायरी रोमानी और इश्किया है, जिसमें रिवायती तर्ज तर्जी इम्तियाज़ मिलता है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उन्होंने नई समाजी और तहजीबी तब्दीलियों के पेश नज़र अपनी शायरी रवियों में भी तब्दीली लाई और हकीकत पसंदाना नुक़्ता नज़र से गर्दो पेश की दुनिया का मुशाहिदा करने लगे और अपने तासुरात को शायर का जामा पहनाने लगे। इश्क व हुस्न व इश्क के मौज़ूआत को के अलावा उनकी शायरी में आज़ादी, मोहब्बत, सच्चाई और इंसानी कदरों की पामाली का मौज़ू बहुत ही नुमाया है। वो अपने दौर के हालात वाक़ात की अक्कासी तंज़िया अंदाज में भी करते। Tanha Ansari ने अपनी शायरी में कश्मीर की खूबसूरती और इसकी फ़ितरी हुस्न जमाल के बड़े दिलकश मरके खींचे हैं। Tanha Ansari जो इब्तिदा में रोमानी शायर, इश्किया शायरी करते थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उन्होंने नई समाजी और तहजीबी तब्दीलियों की पेश नज़र अपनी शायरी की रवियों की तब्दीली लाई और हकीकत पसंदाना नुक़्ता नज़र के पेश की दुनिया का मुशाहिदा करने लगे। Tanha Ansari की शायरी में कश्मीर की खूबसूरती और इसकी फ़ितरी हुस्न जमाल के नक्शे खींचे गए हैं। वो कश्मीर की हुस्न की तारीफ़ें उन्होंने अपनी शायरी में बहुत बार किए हैं, जो उसकी शायरी में झलकते हैं। ये Tanha Ansari के बारे में कुछ मालूमात थी उनकी ज़िंदगी के, उनकी हयात ज़िंदगी के बारे में जो आपकी बुक में है। इंशाअल्लाह रहमान आप अपनी बुक पे भी देखोगे और ये अच्छी तरह से याद करोगे और अपनी कापियों पे नोट करोगे ये और ये लिखोगे इंशाअल्लाह रहमान। आज इतना ही, तो कल इसकी गज़ल वगैरह पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों।